आज के इस video में स्टूडेंट्स हम लोग बात करेंगे discovery of the proton. Electron की डिस्कवरी हम लोग कर चुके हैं, कैथोड रेज की प्रॉपर्टीज हम लोगों ने स्टडी कर ली हैं। आज हम बात करते हैं कि किस प्रकार से कैथोड रेज की तरह ही ANODE RAYS की डिस्कवरी हुई और उन ANODE RAYS की प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करके ही फर्दर आगे प्रोटॉन की डिस्कवरी हुई। तो शुरू करते हैं। जैसे कि हम लोगों को इतना पता लग गया है कि अगर एक एटम में कोई नेगेटिव चार्ज का कोई इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि वहाँ पे नेगेटिव चार्ज के साथ साथ पॉजिटिव चार्ज वाली भी कोई पार्टिकल होंगे, क्योंकि पूरा का पूरा एटम जो है अगर देखा जाए तो वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। 18 इसके लिए 1836 में ई गोल्डस्टीन ने कैथोड रेज के साथ साथ एक नई तरह की रेज की डिस्कवरी की, जो कि कैथोड रेज के पीछे एक डिस्चार्ज ट्यूब EXPERIMENT में देखने को मिली, ऑब्जर्व की गई। इन रेज, ये जो रेज जब बनी, ये रेज जो थी वो कैथोड रेज से बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल किया इन्होंने। ये रेज जब बनी तो ये रेज जो थी वो मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फील्ड की द्वारा डिफ्लेक्ट की गई, जैसे कि कैथोड रेज की, की गई थी। लेकिन जो डिफ्लेक्शन थी ANODE RAYS के केस में वो अब ऑपोजिट डायरेक्शन में हो रही है। इसका मतलब ये है कि ये रेज जो हैं इसमें पॉजिटिवली चार्ज्ड पार्टिकल्स प्रेजेंट हैं और उन पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स को नाम दिया गया positive rays, canal rays and the anode rays. आप ये कैनोड, ANODE RAYS की या प्रोटॉन्स की डिस्कवरी के लिए एक डिस्चार्ज ट्यूब EXPERIMENT, जैसा कि हम लोगों ने कैथोड रे ट्यूब EXPERIMENT में भी किया था, कैथोड रे की डिस्कवरी के दौरान बिल्कुल सेम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि, अ, कैथोड रेज जब बनी है तो कैथोड रेज के बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में यहाँ पे एनोड्स बनी हैं, ठीक है। यानी कि कैथोड रेज अगर आगे बन रही है तो ANODE RAYS बिल्कुल इसके ऑपोजिट बनेंगी। तो अभी इसी चीज़ को हम लोग एक एनिमेटेड video के थ्रू देखेंगे। तो let's go to the video students, आपको वो चीज़ अच्छे से क्लियर हो जाएगी। Thank you students. Canal rays, canal rays की डिस्कवरी के लिए कैथोड रे की डिस्कवरी की तरह ही एक डिस्चार्ज ट्यूब ली गई, जैसा कि आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसको डिस्चार्ज ट्यूब बोल रहे हैं। एक तरफ एनोड ली गई, बीच में एक परफोरेटेड कैथोड की प्लेट लगाई गई और, अ, राइट साइड के ऊपर एक फ्लोरेसेंट स्क्रीन लगाई गई और इस पूरे सेटअप को हम लोगों ने एक मैक्सिमम वोल्टेज के साथ कनेक्ट कर दिया। जैसे ही वोल्टेज स्टार्ट हुई, ठीक है, कैथोड रेज जो है कैथोड से डेवलप हुई और उसके कैथोड रेज के बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन के ऊपर राइट साइड के ऊपर ANODE RAYS बनी और वो ANODE RAYS जाके, अ, स्ट्राइक की परफोरेटेड जो हम लोगों ने पेन, अ, रेज, एक प्लेट बनाई थी फ्लोरेसेंट की उसके ऊपर। तो यहाँ से इस video से हम लोगों को इतना क्लियर हो गया, ये पूरा सेटअप आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि किस प्रकार से कैथोड रेज के बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में कैनाल, कैनाल रेज या Anode Rays बनी और ये ऑपोजिट डायरेक्शन में डिफ्लेक्ट की। तो इसका मतलब बेटा ये था कि ऑब्वियस सी बात है इसके ऊपर कोई ना कोई, इसके बीच में कोई ना कोई पॉजिटिव चार्ज स्पीशीज़ प्रेजेंट है और वो पॉजिटिव चार्ज स्पीशीज़ थी हमारा प्रोटॉन, जिसकी आगे फर्दर डिस्कवरी की गई। ये ई गोल्डस्टीन का experiment था, बिल्कुल सेम उसी तरह किया गया था जैसे कि कैथोड रे ट्यूब के, अ, वि-, अ, डिस्कवरी के दौरान किया गया था। तो स्टूडेंट्स मुझे क्या लगता है कि आपको जो मैंने समझाया और ये जो video आपने एनिमेटेड video देखा, इससे आपको प्रॉपरली क्लियर हो गया कि किस प्रकार से Anode Rays या कैनाल रेज या पॉजिटिव रेज की डिस्कवरी हुई। Thank you students, enjoy this video.